नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं NDC News मैं हूँ आपके साथ अर्षना कौशल जो आपके लिए लेकर आती है हर बार कुछ खास और स्पेशल स्टोरी तो दोस्तों आज की हमारी स्पेशल स्टोरी में आपके लिए कुछ स्पेशल है वो तो हम ऐसे नहीं बताएंगे उसके लिए आपको देखनी पड़ेगी हमारी स्टोरी हाल ही में मोदी सिरकार ने मंत्रियों की गाड़ियों से लाल बती हटवा कर वी वी आएपी प्रथा को खत्म करने के लिए महतपुन कदम उठाया लेकिन फिर भी वी आएपी कल्चर कितना खत्म हुआ है ये बताने की अब शायद आप ये सुच रहे होंगे कि जब देश के हर वहन पर नंबर प्लेट होना जरूरी है तो राश्टरपती की कार पर नंबर प्लेट क्यों नहीं होता आखिर ऐसा क्यों होता है आफिर राश्टरपती के लिए अलग कानुन क्यूंद तो आज हम आपको इनी सवालों के जवाब देते हैं राश्रपती की कार पर नंबर प्लेट क्यों नहीं होता आपको इसकी वज़ा जानकर थोड़ी से हरानी होंगी सबसे पहले जरा सोचिए अगर हम और आप अपनी गाड़ी को बीना रेजिस्ट्रेशन नंबर के बाहर लेकर निकालें तो क्या होगा हमारी गाड़ी पुलिस से जब्द कर लेगी या फिर चलान कर जाएगा हमारी गाड़ी पुलिस से जब्द कर लेगी या फिर चलान कर जाएगा लेकिन देश की राष्ट्रपती के लिए ये कानुन कुछ अलग है आपको बता दें कि राष्ट्रपती के पास 14 ऐसी गाड़ियां होती हैं जिन पर नंबर प्लेट नहीं लगे होते दरसल किसी भी गाड़ी को सड़क पर चलाने के लिए सर्टीफिकेट और रेगिस्टेशन की जरुbolत होती है जिसे सरकार की तरफ से जारी किया जाता है इसे आर्सी भी कहा जाता है यही रेगिस्टेशन नंबर आपकी गाड़ी के नंबर पलेट पर लिखा होता है ये रेजिस्टेशन नमबर दिल्ली में, DL, छंडिकर में, CH और उत्रपरदेश में, UP, उत्रखंड में, UK गाड़ी का रेजिस्टेशन इस तरह से होता है, पंजाब में PB और बिहार में BR से शुरू होता है, किसी भी आम आदमी की गाड़ी का रेजिस्टेशन 15 साल के लिए मा राष्ट्रपती की कार पर नमबर प्लेट नहीं होता, ये बताने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर कोई व्यक्ति नहीं गाड़ी लेता है, तो उसे रेजिस्टेशन नमबर जारी होना तो जरूरी होता है, और एक temporary रेजिस्टेशन नमबर भी जारी किया जाता है वो इस नंबर से अपनी गाड़ी चला सकते हैं कार पर नंबर प्लेट क्यों नहीं होता ये आपको बता दें भारत के किसी राज्य या केंदर शासित प्रदेश से गाड़ी खरीदने पर उसका रेजिस्टेशन सभी राज्य और केंदर शासिर परदेशों में मानने होता है लेकिन अपने जिस राज्य से गाड़ी खरीदी है उस राज्य को छोड़कर किसी भी राज्य में उसे 12 महीने से जादा समय से चला रहे हो तो आप कोसी राज़े में अपनी गाड़ी का फिर से राजिस्टेशन कराना होता है British system के मताबिक King Can Do ने wrong यानि के एक राजा कभी भी गलत नहीं कर सकता इसी वजह से राश्ट्रपती वे अन्य माननियों की गाड़ियों पर राजिस्टेशन नंबर नहीं होता लेकिन हाल ही में केंद्रिय सडक परिवेन एवं राज मार्ग मंतराले ने इस सम्मंद में दिल्ली हाई कोट में हल्फ नामा दाखिल कर इन गाड़ियों पर भी नंबर प्लिट लगाने की मांग की है तो दोस्तों मैं जानती हूँ कि आपको हमारी स्टोरी बेहत पसंद आई और नीची कमेंट करें लाइक करें शेयर करें और इस तरह की बहुत सारी स्टोरी हम से जानने के लिए हमारे चैनल को कीचिए सब्सक्राइब सब्सक्राइब